हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। डे सेमेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं नेशनल एल्युमिनियम है। डिविडेंड का भी कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है, तो कब एक्स डेट है, रिकॉर्ड डेट क्या है और कितने रुपए का डिविडेंड आप लोगों को मिलने वाला है, वो सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। कौन से लोग हैं जो डिविडेंड के लिए इसको न्यू एंट्री के तौर पे बाई कर सकते हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। किस रेंज में मतलब खरीद सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और जो लोग पहले से होल्ड करके चल रहे हैं उनको कब तक होल्ड करके चलना है कि डिविडेंड मिल जाए या आने वाले नेक्स्ट टारगेट कौन से देखते हैं उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए फटाफट समझते हैं। वीडियो को लाइक भी करिएगा ताकि और लोगों को ये शेयर रिकमेंड हो सके। करंटली दोस्तों 83 रुपीज़ 70 पैसे के अराउंड शेयर ट्रेड कर रहा है। कल ही अभी अनाउंस किया है कंपनी ने कि ये डिविडेंड दे रही है और कितने रुपए का डिविडेंड है उसके बारे में आपको बताता हूँ। थोड़ा पहले इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो है जानने वाली वो देख लीजिए। 151 बिलियन के अराउंड इसकी मार्केट कैपिटल है, तो काफ़ी बड़ी है। एल्युमिनियम की कंपनी है, पूरा इसका मेन जो रहता है बिजनेस वो एल्युमिनियम के ऊपर है, उसका मैन्युफैक्चरिंग, उससे चीज़ें बनाना और उससे रिलेटेड केमिकल, मेनली इसका केमिकल और एल्युमिनियम पे रहा है। भुवनेश्वर में इसका हेडक्वार्टर है। बाकी काफ़ी पुरानी कंपनी है, बहुत बड़े नंबर पे एम्प्लॉय भी हैं, 17,000 से ज़्यादा लोग इस कंपनी में काम कर रहे हैं दोस्तों। तो अच्छा खासा ये एम्प्लॉयमेंट का भी काम करती है, काफ़ी अच्छी अर्निंग भी प्रोवाइड यहाँ पे करती है। तो कंपनी को जाहिर सी बात है फ़ायदा मतलब प्रॉफिट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है ऐसी कंपनियों में जिसमें बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ होते हैं। उस हिसाब से इसका बिजनेस काफ़ी बेहतरीन है। ऑल टाइम हाई पे रिटर्न देखेंगे आप लोग तो 1000% से ज़्यादा का रिटर्न प्रोवाइड कर चुकी है इस कंपनी। यहाँ पे 1263% ऑल टाइम अगर देखा जाए तो रिटर्न प्रोवाइड किया है, तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। पर पिछले एक साल में जैसा कि हम लोगों को चार्ट में देखने को मिलेगा कि परफॉर्मेंस में कमी आई है। अब इसका मेन रीज़न दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको 10 दिन पहले या 1 मंथ पहले भी इस चीज़ों के ऊपर बात किया हूँ कि जितने भी मेटल स्टॉक थे, ठीक है, उन सभी में हम लोगों को 2021 से 2020 से 21 में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिला था। और उसके बाद ये जब तक मतलब 2021 का जो चलता है, मतलब 2022 के मार्च तक 21 का ही FI count हुआ होगा, तो मतलब 22 FI में ही काउंट हुआ होगा, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा अर्निंग बनाया कंपनी ने। और इस टाइम पे जब FY 23 चल रहा है, ठीक है, अभी FY 23 चल रहा है और ये अब ऑलमोस्ट कंप्लीट ही हो जाएगा, मार्च ऑलरेडी यहाँ पे हम लोगों को चलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, तो उस वजह से, तो उस हिसाब से देखें दोस्तों तो काफ़ी ज़्यादा जो है FY23 में अर्निंग में कमी देखने को मिली। अब उसका मेन रीज़न था ये दोस्तों कि 2020 में जब लॉकडाउन था तो उसमें कंपनियां उतने अच्छे से प्रोडक्शन कर नहीं रही थी और उस वजह से डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, सप्लाई पहुंच नहीं रही थी। तो जैसे जैसे 2021 में चीज़ें थोड़ी मतलब ओपन होना शुरू हुई, इन कंपनियों की डिमांड बहुत ज़्यादा, इनको मतलब ऑर्डर्स आने लग गए और इनकी जो अर्निंग थी वो 2021 मतलब FY22 में बहुत ही तेज़ी से ऊपर गई, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत बड़े परसेंटेज से। और वो कितना परसेंट है दोस्तों, मैं उसको आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, अभी आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि कितना ज़्यादा। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका तो अभी करंटली मतलब नेगेटिव में दिखता है, पर अगर आप इसके पुराने नंबर पे देखेंगे यहाँ पे जो कि दिख जाएगा, ये देखिए यहाँ पे देखिए कोविड से पहले इसका जो नंबर था वो 138 करोड़ का था। यहाँ पे देखिए कितनी ज़्यादा बूस्ट मिली है इसको पिछले FY में, ऑलमोस्ट 3000 करोड़ नेट प्रॉफिट, ये काफ़ी बड़ा नंबर हो जाता है। और उसके बाद आप प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो वो भी बहुत बड़ा है। आप इसकी सेल में भी देखेंगे तो सेल भी इसकी 14,000 करोड़ से ऊपर की थी, जबकि यहाँ पे आप देखेंगे तो कमी थी। इस वजह से ये जो अचानक से इतनी ज़्यादा डिमांड बढ़ी है उसकी वजह से नेट प्रॉफिट में काफ़ी बड़ा जंप देखने को मिला, उसकी वजह से इसकी कंडीशन जो है बहुत बेहतरीन हो गई। और करंटली जो अभी प्रॉफिट चल रहा है ऐसा नहीं है कि ख़राब है, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो 2011 से बेस्ट ही रिजल्ट दिख रहा है, पिछले क्वार्टर मतलब लास्ट ईयर के मुकाबले पिछले FY से कम है, बट स्टिल ये बहुत मतलब बेहतरीन है। अगर आप 2011 से पूरा डाटा देखेंगे तो उन सबका कभी भी 2000 क्रॉस नहीं हुआ था। तो पर स्टिल क्योंकि पिछले क्वार्टर में मतलब पिछले FY में बहुत ज़्यादा अर्निंग में प्रॉफिट की वजह से जो उसमें कमी देखने को मिली है, क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन में चेंजेस हुए हैं। सेल तो देखिए अभी भी बड़े नंबर पे ही हो रही है, बट यहाँ पे क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन में कमी हुई, अब उतना महंगा करके बेच नहीं सकते ये लोग, गवर्नमेंट ने उन पे चीज़ें चेंजेस किया उस टाइम पे। तो खैर चलिए मतलब अचानक से इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, तो उस वजह से इन कंपनियों को काफ़ी अच्छा मार्जिन से प्रॉफिट हुआ। पर इस बार गवर्नमेंट ने ऑलरेडी जुलाई में, आपको याद होगा 2022 के जुलाई में इस चीज़ को अपडेट किया और उसके बाद इनके अर्निंग रिजल्ट में कमी देखने को मिली। एक्साइज ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी पे चार्जेस इंक्रीज करना, टैक्स इंक्रीज करना, वो सब इन चीज़ों को कंट्रोल करने का ज़रूरत था, तो उन चीज़ों में कंट्रोल आया, इन्होंने फिर रेटों में भी चेंजेस किया। पर कंपनी की जो खास बातें हैं उनको ध्यान में रखें तो डेब्ट फ्री है, अच्छी खासी इसकी बुक वैल्यू है, अच्छा खासा इसका डिविडेंड पे आउट रहता है, CAGR का भी रिकॉर्ड 5 ईयर प्रॉफिट ग्रोथ का जो है वो काफ़ी अच्छा है और डिविडेंड पे आउट का भी रिकॉर्ड इसका बहुत बेहतरीन है। और अभी जो डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है अगर उसके बारे में मैं आपको अपडेट करूं तो थोड़े टाइम पहले ही यहाँ पे हमको देखने को मिलता है। तो एक्स डेट जो है इसकी दोस्तों वो 21 मार्च की रहने वाली है। 2 रुपये 50 पैसे का डिविडेंड है और पेमेंट की जो डेट है वो 31 तक हो जाना है आपको। 31 मार्च तक हम लोगों के अकाउंट में ये फ्राइडे को मतलब पेमेंट आ जानी है डायरेक्ट, क्योंकि आपको शेयर सेल नहीं करना रहता है तब भी आपको डिविडेंड मिल जाता है, वो डायरेक्ट अकाउंट में आ जाता है। तो इस प्रकार से इसमें देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा जो ग्रोथ है वो देखने को मिलती है। अब खरीदने और बाकी चीज़ों पे बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ऑलरेडी मैंने इस पे आपको बताया था, मतलब जब भी मैंने आपको अपडेट किया था उस टाइम से अगर देखा जाए तो यहाँ पे कुछ अपडेट है उस पर मैं मार्क कर देता हूँ और फिर मैं आपको नया खरीदने के लेवल बता देता हूँ। तो ऑलरेडी देखिए मैंने आपको 81 रुपीज़ 55 पैसे से लेकर 75 रुपीज़ के बीच में खरीदने के लिए कहा था। सेम अभी भी चीज़ें वही रहने वाली हैं, पर क्योंकि डिविडेंड की वजह से काफ़ी लोग, जब डिविडेंड अनाउंसमेंट होता है तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि क्या आप खरीदने के लिए जाना चाहिए, 2.5 रुपये डायरेक्ट मिल जाएगा। तो अगर आपका लॉन्ग व्यू है दोस्तों तो आराम से खरीदिए, क्योंकि कोई दिक्कत नहीं है। ऑलरेडी ये शेयर काफ़ी ज़्यादा डिप में देखने को मिलता है, तो उस हिसाब से आप सही ही खरीद रहे हैं, कोई गलत नहीं है। अगर आपका लॉन्ग व्यू है तो इसमें काफ़ी बड़े बड़े टारगेट भी दिखते हैं। ये देखिए 158 रुपीज़ तक जाता है। हम लोग अगर इसको और लंबे समय तक होल्ड करते हैं तो 151 यहाँ पे 106 रुपीज़ का ईजी टारगेट दिखता है आने वाले 6 मंथ पे, अगर परफॉर्मेंस इसी प्रकार से इंप्रूव होती रही। जैसे आप रिजल्ट में देखेंगे लगातार ग्रीन ग्रीन दिख रहा है और हर बार इसके नंबर बेटर आ रहे हैं, तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और उसके बाद ये कंपनी डिविडेंड भी पे करती है, तो उस नज़रिए से भी काफ़ी अच्छा रहता है। तो यहाँ पे ख़रीदने के लिए मैंने जो लेवल बताए हैं वो 81 रुपीज़ 55 से लेके 75 रुपीज़ के बीच में है। यहाँ पे एक जोन नज़र आता है जो 86 रुपीज़ 20 पैसे के अराउंड है। इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ। अच्छी इन्वेस्टमेंट मतलब हो गया दोस्तों अच्छे वॉल्यूम पे खरीदारी हो और इसके ऊपर क्लोजिंग हो, तो चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं किसी भी शेयर के। सिर्फ इसके लिए बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी शेयर हो, अगर ये एक लेवल होता है रेजिस्टेंस लेवल, उसके ऊपर जाके अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ क्लोजिंग करता है तो चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं कि शेयर अपवर्ड ही मूवमेंट करे। तो उस प्रकार से 92 रुपीज़ तक दिखता है, फिर 99 रुपीज़ तक दिखता है टारगेट, फिर 106 तक दिखता है। तो इस प्रकार से आप इसमें टारगेट लेके चल सकते हैं। पर हमको 86 रुपीज़ 20 पैसे के ऊपर क्लोजिंग चाहिए, जो कि इसने यहाँ पे भी देखिए काफ़ी क्लोज है, मतलब कुछ ज़्यादा दूर नहीं है। 83 रुपीज़ 70 पैसे के अराउंड दिखता है आज भी। तो इसके ऊपर अगर ये क्लोजिंग करता है तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अब रिजल्ट आ गए हैं दोस्तों, तो इस शेयर में मतलब डिविडेंड अनाउंसमेंट हो गया है, तो खरीदारी आज भी इसीलिए थोड़ी ज़्यादा देखने को मिली है, क्योंकि कल शाम को अनाउंसमेंट हुआ था, तो अभी हम लोगों को इसमें मूवमेंट देखने को मिलती है। उस प्रकार से अगर आप डिविडेंड के लिए खरीदना चाहते हैं दोस्तों, तो अगर आपका लॉन्ग व्यू नहीं है तो डिविडेंड के लिए मत खरीदे, क्योंकि 2 ही रुपये का 2.5 रुपये का ही डिविडेंड है। पर अगर आप बहुत बड़ी नंबर पे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो डिविडेंड में भी बूस्ट मिलेगा। और आप जो 2 रुपये का डिविडेंड है, मान लीजिए आपने अभी यहाँ पे 10,000 क्वांटिटी बाई की, तो 10,000 में आप 2.5 मल्टीप्लाई कर देंगे, उतना आपको डिविडेंड मिलने वाला है। और साथ में शेयर को भी बूस्ट मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि आपने इतनी बड़ी खरीदारी की होगी। तो इस प्रकार से आप अगर लॉन्ग व्यू रखते हैं तो ज़रूर खरीद सकते हैं। शॉर्ट व्यू में बस डिविडेंड के पर्पज़ से खरीद के बस सेल करने का हिसाब किताब है, तो यहाँ पे थोड़ा रिस्की हो सकता है, क्योंकि आपने यहाँ पे अभी करंट प्राइस पे ख़रीदा और ये शेयर जब डिविडेंड का पेमेंट तक होने लग जाएगा तब जाहिर सी बात है इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी 21 के बाद, तो शेयर थोड़ा और फिसलेगा, 2.5 रुपये का ही फिसले पर ये गिरावट रहेगी। तो इस वजह से अगर आपका लॉन्ग व्यू नहीं है तो डिविडेंड पर्पज से मत खरीदिए। यही अपडेट हो जाएगा नेशनल एल्युमिनियम पे। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।